स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल gyanjaruratinsaanki में। दोस्तों मैं आज आपके लिए लेके आया हूं extra gk question and answer. आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इसमें 35 क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि 100% परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और इस 35 क्वेश्चन में से आप कितना हल कर पाते हैं ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज के आपके क्वेश्चन के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों आइए जानते हैं आज का आपका रिवीजन प्रश्न। आपका रिवीजन प्रश्न है, गांधी जी के पिता का क्या नाम था? आपके ऑप्शन दिए हुए दोस्तों, आप इनमें से देख के बताइए कि गांधी जी के पिता का क्या नाम था। जिन भी दोस्तों को इसका सही जवाब पता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगला प्रश्न है, पृथ्वी का सबसे भीतर वाला भाग क्रोड किसका बना होता है? आज की वीडियो बहुत ही नॉलेजफुल है दोस्तों और इम्पोर्टेंट भी है। तो अगर आप में से किसी भी दोस्तों को इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपका सही जवाब है जी हाँ, डी, लोहा और निकेल। पृथ्वी का सबसे भीतर वाला भाग क्रोड लोहा और निकेल का बना है। आपका दूसरा प्रश्न है, पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं किस वजह से होते हैं? बहुत से लोग ऐसे प्रश्नों में गलती कर जाते हैं। तो जाए आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब क्या है। आपका सही जवाब है ए, दैनिक गति के कारण। पृथ्वी पर दिन और रात दैनिक गति के कारण होते हैं। आपका तीसरा प्रश्न है, सबसे छोटा ग्रह है, यानी कि सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? आपके ऑप्शन दिए हुए हैं। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है बुध। बुध सबसे छोटा ग्रह है। आपका चौथा प्रश्न है, सबसे बड़ा ग्रह है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में दोस्तों हमने जाना था कि सबसे छोटा ग्रह है और अब जानते हैं कि सबसे बड़ा ग्रह है। तो चलिए दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। आपका सही जवाब है ए, बृहस्पति, यानी कि सबसे बड़ा जो ग्रह है वो बृहस्पति है। आपका पांचवा प्रश्न है, अगुलहास धारा किस महासागर में बनती है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, अगर आप में से किसी को भी इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब बी, महा, जी हाँ, हिंद महासागर में। अगुलहास धारा हिंद महासागर में बनती है। आपका छठा प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? आप में से जिन भी भाइयों को इसका सही जवाब पता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है जी हाँ, अमेरिका, यानी कि सी, अमेरिका कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है।
आपका सातवां प्रश्न है, अठारह में गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि इस क्वेश्चन को कई बार कई तरीके से पूछा जा चुका है और कई हर एक एग्जाम में लगभग आ चुका है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है ए, लॉर्ड केनिंग। अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय भारत के गवर्नर लॉर्ड केनिंग थे। आपका आठवां प्रश्न है, मैंगनीज के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, प्रथम देश कौन सा है? अगर दोस्तों आपको क्वेश्चन का कंटेंट बेहतर लग रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको किस तरीके के क्वेश्चंस की ज़रूरत है, ताकि उस तरीके की वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा सकूं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है बी, रूसी संघ। मैंगनीज के उत्पादन में प्रथम स्थान रूसी संघ का है, दूसरे नंबर पे भारत है। आपका नौवां प्रश्न है, इनमें किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? यानी कि आपके ऑप्शन में से किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है ए, ओसाका। ओसाका को जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है। आपका दसवां प्रश्न है, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? ये भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। तो मेरे पास दोस्तों, अगर आप में से किसी को भी इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके बता सकता है। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब क्या है। आपका सही जवाब है सी, बाल गंगाधर तिलक। यानी कि भारत के स्वतंत्रता संघ के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था का स्थापना बाल गंगाधर तिलक ने किया था। आपका ग्यारहवां प्रश्न है, इन्वेस्टर प्रोडक्शन फंड किस संस्था ने स्थापित किया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है जी हाँ, सी, सेबी ने। Investor production protection fund SEBI ने शुरू किया था। आपका अगला प्रश्न है, भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है बी, आर्य समाज ने। तो मेरे प्यारे दोस्तों, भारत भारतीयों के लिए नारा आर्य समाज ने दिया था। आपका तेरहवां प्रश्न है, भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? अगर आप में से किसी को भी इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है सी, दामोदर नदी पर। आपका चौदहवां प्रश्न है, विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच होकर बहने वाली नदी है। आप ऑप्शन चेक करके राइट आंसर बता सकते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है ए, नर्मदा। विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच होकर बहने वाली नदी नर्मदा नदी है।
आपका पंद्रहवां प्रश्न है, कुंडापुर एवं करवार कच्छ वनस्पति स्थान कहाँ स्थित है? आप में से जिन भी दोस्तों को इसका सही जवाब पता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है बी, कर्नाटक राज्य में। कुंडापुर एवं करवार कच्छ वनस्पति स्थान कर्नाटक राज्य में स्थित है। आपका सोलहवां प्रश्न है, अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगर आपको क्वेश्चन का कंटेंट बेहतर लग रहा हो या फिर नहीं भी समझ में आ रहा हो तो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको किस तरीके के क्वेश्चंस की ज़रूरत है। तो आइए दोस्तों जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है बी, ब्राह्मणी। अशोक के शिलालेखों की लिपि ब्राह्मी है। आपका सत्रहवां प्रश्न है, आगरा शहर को किसने बसाया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और दोस्तों अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं, वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है ए, सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी ने आगरा शहर को बसाया है। भारत देश में दोस्तों जो लगभग नामी चीज़ें हैं, आगरा हो गया, ताजमहल, ये सब चीज़ें, लाल किला, कुतुब मीनार, इंडिया गेट, ये सब चर्चित चीज़ें मुग़लों की बनाई हुई चीज़ें हैं। तो हमारे देश में जितने भी प्रसिद्ध प्रसिद्ध चीज़ हैं उनमें मुगल मुग़ल राजाओं का योगदान भी है। आपका अठारहवां प्रश्न है, भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र यानी कि एटॉमिक प्लांट कौन सा है? आपके पास ऑप्शन है दोस्तों, आप इसे में से अपना सही जवाब ढूंढ सकते हैं। तो आइए जानते हैं दोस्तों आपका सही जवाब। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपका सही जवाब है ए, तारापुर परमाणु संयंत्र। भारत में प्रथम atomic plant Tarapur atomic plant है। आपका उन्नीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय प्रतीक के निचले भाग में उत्कीर्णित शब्द सत्यमेव जयते किस संदर्भ के लिए है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो आइए जानते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है सी, मुदकोपनिषद। अगर आपको मालूम हो दोस्तों तो इस तरीके के क्वेश्चंस पहले भी पूछे जा चुके हैं, लेकिन उसको घुमा के पूछा गया है, अलग तरीके से पूछा गया है। क्वेश्चन सेम ही है लेकिन घुमा के पूछ दिया गया है। तो एक ही क्वेश्चन को कई तरीके से बना के पूछा जा सकता है। आपका बीसवां प्रश्न है, यूनाइटेड किंगडम में शामिल है। तो आप में से जिन भी दोस्तों को इसका सही जवाब पता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब क्या है। आपका सही जवाब है डी, ए और सी दोनों। आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों कि यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके में चार देश सम्मिलित हैं, इंग्लैंड, उत्तरी आयरलैंड, स्कॉटलैंड तथा वेल्स। इन चारों देशों को मिला के जिसे यूके आप बुलाते हैं। आपका इक्कीसवां प्रश्न है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ स्थित है? अगर जिन भी दोस्तों को इसका सही जवाब पता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आइए जानते हैं इसका सही जवाब।
इसका सही जवाब है D Tamil Nadu. Vivekananda rock memorial Tamil Nadu में स्थित है। आपका अगला प्रश्न है दोस्तों, देश का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? अगर आपको क्वेश्चन का कंटेंट बेहतर लग रहा है दोस्तों तो आप वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आइए जानते हैं दोस्तों आपका सही जवाब। आपका सही जवाब है ए सरदार पटेल। देश का लौह पुरुष सरदार पटेल को कहा जाता है। आपका तेईसवां प्रश्न है, बिहू निम्नलिखित में से किसका लोकप्रिय उत्सव है? यानी कि आपकी जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से बिहू किसका लोकप्रिय उत्सव है? तो अगर आपको इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है जी हाँ ए असम। बिहू निम्नलिखित में से असम का लोकप्रिय उत्सव है। आपका चौबीसवां प्रश्न है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? यानी कि सबसे पहले गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? आपका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों बी लंदन में। प्रथम गोलमेज सम्मेलन लंदन में हुआ था। आपका पच्चीसवां प्रश्न है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के रूप में उल्लेख सबसे पहले किसने दिया था? बड़े सारे दोस्तों को इसका सही जवाब नहीं पता होगा। ये बात तो लगभग हर किसी को पता है कि महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा जाता है, लेकिन इसको संबोधित किसने किया था, सबसे पहली बार किसने कहा था, ये लगभग लोगों को न पता नहीं है। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसके बारे में। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपका सही जवाब हो जाएगा ए सुभाष चंद्र बोस। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के रूप में सबसे पहले सुभाष चंद्र बोस ने उल्लेख किया था। आपका छब्बीसवां प्रश्न है, महात्मा गांधी जी को अधनंगा फकीर किसने कहा? अगर आपको दोस्तों इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। जिन लोगों ने दोस्तों महात्मा गांधी को देखा भी नहीं है उन लोगों को भी पता है कि महात्मा गांधी किस तरीके के कपड़े पहनते थे, किस तरीके से रहते थे, यानी कि उनका अधनंगा फ़कीर किसने उन्हें कहा था। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है सी चर्चिल। चर्चिल ने महात्मा गांधी जी को अधनंगा फ़कीर कहा था। आपका सत्ताईसवां प्रश्न है, महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था, कब हुआ था? आज के समय में लगभग दोस्तों हर किसी को, बच्चे बच्चे को भी पता होगा कि महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर को हुआ था, लेकिन ये किसी को भी नहीं मालूम होगा कि किस सन में। तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है बी अट्ठारह सौ उनहत्तर में। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। आपका अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? ध्यान दीजिएगा, कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है ए सुवर्ण रेखा। सुवर्ण रेखा गंगा की सहायक नदी नहीं है।
आपका उनतीसवां प्रश्न है, महात्मा गांधी निम्नलिखित में से किनसे अधिक प्रभावित थे? यानी कि जो ऑप्शन दिया गया है उसमें से सबसे ज़्यादा किससे प्रभावित थे महात्मा गांधी? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको इसका सही जवाब पता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है जी हाँ, बी लियो टॉलस्टॉय से महात्मा गांधी अधिक प्रभावित थे। आपका तीसवां प्रश्न है, पंजाब केसरी के नाम से विख्यात थे, यानी कि कौन सा व्यक्ति जिसको सबसे ज़्यादा पंजाब केसरी नाम से बुलाया जाता था? तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है डी लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से प्रसिद्ध थे। आपका इकतीसवां प्रश्न है, कांजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको क्वेश्चन का कंटेंट बेहतर लग रहा हो और वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका सही जवाब है सी असम। कांजीरंगा राष्ट्रीय पार्क असम में है। आपका बत्तीसवां प्रश्न है, किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, अगर आपको इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है डी अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की सीमा चीन से जुड़ी हुई है। आपका तैंतीसवां प्रश्न है, कितने वर्ष के पश्चात राष्ट्रीय जनगणना होती है? यानी कि दोस्तों जो राष्ट्रीय जनगणना होती है वो कितने सालों के बाद होती है? आप में से बहुत सारे लोगों को इसका सही जवाब पता होगा। हाँ, मुझे पता है कि आपको पता होगा, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है ए दस, यानी कि दस वर्षों के पश्चात राष्ट्रीय जनगणना होती है। आपका चौंतीसवां प्रश्न है, कौन से भारतीय शहर हेवी इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। तो आइए दोस्तों जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है सी भोपाल। भारतीय शहर हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित भोपाल है। आपका पैंतीसवां और लास्ट प्रश्न है, धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपके हर एक एग्जाम के लिए, और अगर आप एग्ज़ाम्स नहीं देते हैं फिर भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि आप जो अनाज खाते हो आखिर उसको उगती कैसी है और उगाने के लिए मिट्टी कौन सी उपजाऊ होती है। खेती तो हर जगह होती है लेकिन मिट्टी महत्वपूर्ण है दोस्तों। कि दोस्तों आप लाख बीज डाल लो, जब तक मिट्टी उपजाऊ नहीं होगी तब तक वो फसल तैयार ही नहीं होगी। और आपने ये देखा भी होगा कि हर तरीके की खेती, मतलब कि कहीं धान की कहीं गेहूं की, अलग-अलग जगहों पे होती है। एक हर जगह पे हर तरीके की खेती नहीं हो सकती। तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब क्या है? आपका सही जवाब है जी हाँ सी दोमट मिट्टी, यानी कि धान की खेती के लिए दोमट मिट्टी सबसे उत्तम मिट्टी होती है।
आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।